हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। इनकम टैक्स के डिस्कशन की श्रृंखला में आज का टॉपिक मैं लेकर के आया हूं आपके सामने Presumptive Taxation for Professionals. यानी यदि आप एक प्रोफेशनल हैं, से फॉर एग्जांपल आप एक चार्टर्ड अकाउंटेंट हैं, डॉक्टर हैं, कंपनी सेक्रेटरी हैं, आप लॉयर हैं या इसी प्रकार के और प्रोफेशनल्स जो मैं आगे आपके साथ डिस्कशन करूंगा कि कैटेगरी में आप आते हैं, तो Presumptive Taxation की स्कीम आपको किस प्रकार से बेनिफिशियल हो सकती है, ये आज की इस पर्टिकुलर चर्चा का मुख्य विषय है। कवरेज क्या है दोस्तों आज की इस पर्टिकुलर वीडियो की? What is presumptive taxation and why section 44DA, who can avail benefit of section 44ADA। Basically दोस्तों इनकम टैक्स एक्ट में एक स्पेसिफिक सेक्शन है जो प्रोफेशनल्स के टैक्सेशन को डील करता है, जिसको हम बोलते हैं section 44ADA। तो ये section 44ADA क्या है, मैं इस पर आपके साथ चर्चा करूंगा। Who can avail benefit of section 44ADA, what is the threshold limit for claiming 44ADA benefit, इस सेक्शन का बेनिफिट लेने के लिए थ्रेशोल्ड लिमिट क्या है, can a person opt out of section 44ADA, क्या ये स्कीम मैंडेटरी है क्या, और क्या आप इस स्कीम से बाहर जाना चाहें तो उसके लिए आपके पास में क्या ऑप्शन होगा, एंड कुछ और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस या एस्पेक्ट्स जो इस टैक्सेशन स्कीम से रिलेटेड हैं वो मैं आपके सामने आज की इस वीडियो में कवर करने की दोस्तों कोशिश करूंगा। तो सबसे पहली बात दोस्तों, what is presumptive taxation and why section 44ADA। Presumptive taxation का मतलब सिंपली आपके सामने ये रख सकता हूं कि मान लीजिए एज अ प्रोफेशनल आपने 30 लाख रुपए कमाए, तो भारत सरकार बोली ओके 30 लाख का 50% आपकी इनकम होगी, यानी आपकी 15 लाख रुपए इनकम मानी जाएगी मानी जाएगी। सो ये मानना क्या है दोस्तों, प्रिजम्पशन है। This is called presumptive taxation. अच्छा, अब अगर ये Presumptive Taxation है तो इसको जब 44ADA के लिए लेकर के आए, ADA के द्वारा लेकर के आए, तो इसका पर्पस क्या था? जैसा आप सब जानते हैं कि एक बिजनेसमैन को section 44ADA में बेनिफिट मिलता है कि वो अपने टर्नओवर का, ग्रॉस रिसीट का, टोटल सेल का 6% या 8% प्रॉफिट डिक्लेयर कर सकते हैं मिनिमम। उसी प्रकार दोस्तों प्रोफेशनल के लिए भी भारत सरकार असेसमेंट ईयर 17-18 से ही ऑप्शन लेकर के आई कि आप एज अ प्रोफेशनल अगर अपने प्रोफेशन की ग्रॉस रिसीट्स का 50% बता देते हैं एज एन इनकम, तो देन इन दैट केस हम ज़्यादा आपसे माथाफोड़ी नहीं करेंगे, यानी ये चेक नहीं करेंगे कि आपकी वास्तविक आय क्या है। Presumptive Taxation इस प्रकार की एक बेनिफिशियल स्कीम है दोस्तों, और इसी दृष्टि से मैं ये कह सकता हूं कि प्रोफेशनल्स के लिए 44ADA एक प्रकार का, पर्टिकुलरली अगर मैं बात करूं जिनका अभी ग्रॉस रिसीट का लेवल बहुत बड़ा नहीं है, उनके लिए ये स्कीम एक प्रकार का सिंप्लीफाइड टैक्सेशन रिजीम है।
Now who can avail benefit of section 44ADA? Section 44ADA जिसकी मैंने आपसे चर्चा करी, जिससे Presumptive Taxation दोस्तों आता है, उसका बेनिफिट कौन ले सकता है? An assessee who is a resident, यानी दोस्तों नॉन रेजिडेंट इसका बेनिफिट नहीं ले सकता। एक और बात, एक इंडिविजुअल, एक हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली और एक पार्टनरशिप फर्म जिसमें मैं एलएलपी को शामिल नहीं करूंगा। बेसिकली ये तीन प्रकार के असेसीज दोस्तों 44ADA का बेनिफिट ले सकते हैं। इसमें मेरी ओपिनियन में इंडिविजुअल और पार्टनरशिप फर्म की संभावना ज़्यादा है, क्योंकि इंडिविजुअल एज अ प्रोफेशनल कोई इंडिविजुअल के रूप में प्रैक्टिस कर सकता है, एज अ प्रोफेशनल हो सकता है प्रोफेशनल्स की फर्म बने, से लॉ फर्म बने, सीए फर्म बने, डॉक्टर्स की फर्म बने, तो वो पार्टनरशिप फर्म को भी 44ADA का बेनिफिट मिल सकता है। Further, who is a specified professional. अब दोस्तों ये स्पेसिफाइड प्रोफेशनल टर्म क्या है ये भी मैं आपके साथ में डिटेल में आगे डिस्कस करूंगा। And whose gross receipt do not exceed rupees 50 lakh in a financial year, यानी दोस्तों जिसकी gross receipt for the financial year 50 lakh तक है, 50 लाख से ज्यादा है तो आप इस Presumptive Taxation में नहीं आएंगे, फिर आपको एक्चुअल इनकम ऑफर करनी है अपने प्रोफेशन की। लेकिन अगर आपकी ग्रॉस रिसीट 50 लाख से ज्यादा नहीं है तो ऐसी परिस्थिति में दोस्तों आप सेक्शन 44ADA का बेनिफिट उठाने के लिए एलिजिबल हैं। ये तीन क्राइटेरिया या कंडीशन आपको इस सेक्शन में आने के लिए ध्यान रखनी चाहिए। अब दोस्तों यहां पर प्रश्न है, what is a specified profession for the purpose of section 44ADA, कि ऐसे कौन-कौन से प्रोफेशनल्स हैं जो 44ADA के एम्बिट में आते हैं। तो इनकम टैक्स एक्ट की सेक्शन 44AA सबसेक्शन 1 में सर ऐसे स्पेसिफाइड प्रोफेशनल्स को मेंशन किया है, जिसमें प्रोफेशन ऑफ अकाउंटेंसी यानी चार्टर्ड अकाउंटेंट्स, लीगल प्रोफेशनल्स यानी एडवोकेट्स, मेडिकल यानी डॉक्टर्स, इंजीनियरिंग यानी जो इंजीनियरिंग से रिलेटेड प्रोफेशन डील करते हैं, आर्किटेक्चरल प्रोफेशन कोई आर्किटेक्चर कंसल्टेंसी का काम करता है, टेक्निकल कंसल्टेंसी के जो लोग काम किया करते हैं, इंटीरियर डेकोरेटर के जो लोग काम किया करते हैं, और कुछ स्पेसिफाइड प्रोफेशनल नोटिफाइड भी हैं दोस्तों सीबीडीटी द्वारा, जैसे film artist, authorised representative, company secretaries and IT professionals. ये सारे प्रोफेशनल्स दोस्तों इस 44ADA की स्कीम का बेनिफिट उठा सकते हैं। तो आपको ध्यान रखना है कि अगर आप 44ADA का बेनिफिट उठाना चाहते हैं तो you must fall into any of these categories and you should not be an employee as a professional. यानी अगर मैं मान लीजिए चार्टर्ड अकाउंटेंट हूं और मैं कहीं पर नौकरी कर रहा हूं तो दोस्तों मैं फिर 44ADA का बेनिफिट नहीं ले सकता, क्योंकि वहां पर मैं as a employer employee relationship में हूं। लेकिन अगर मान लीजिए मेरे पार्ट टाइम प्रैक्टिस करने की परमिशन है तो ठीक है, मुझे एज एन एम्प्लॉय तनख्वाह आ सकती है और बाकी का टाइम अगर मैं प्रैक्टिस करके कुछ अर्निंग करता हूं तो दोस्तों उसको सेक्शन 44ADA में ऑफर किया जा सकता है। ये एक इंपॉर्टेंट व्यवस्था है जो आपको ध्यान रखनी चाहिए।
What is the threshold limit for claiming 44ADA benefit? ये हालांकि दोस्तों मैंने डिस्कस किया, फिर भी एक बार तुरंत रिपीट कर देता हूं। अगर आपकी gross receipt for the financial year up to 50 lakh है तो आप 44ADA में हैं। दोस्तों इससे ज़्यादा होते ही आप 44ADA से बाहर हो जाएंगे। बाहर हो जाएंगे मीन्स तब आपको books of account document maintain करनी है, जैसे इनकम टैक्स एक्ट के सेक्शन 44AA में लिखा है, और आपको अपनी बुक्स की ऑडिट भी करानी पड़ेगी अगर आपकी gross receipt as a professional 50 lakh रुपए के ग्रॉस रिसीट लेवल से फाइनेंशियल ईयर में ज्यादा है तो। Can a person opt out of section 44ADA, यानी आप 44ADA में हैं, जैसे मान लीजिए मेरी 40 लाख रुपए की ग्रॉस रिसीट है as a professional for the financial year 1920, और मुझे पता है सर कि मिनिमम मेरे को 50% तो इनकम ऑफर करनी ही है, क्योंकि Presumptive Taxation कहता है 50 या उससे ऊपर जो आप ऑफर करें। मान लीजिए मैं 80% बताना चाहूं तो गवर्नमेंट बोलेगी most welcome Bhatia ji, you tell us, लेकिन मिनिमम मेरे को 50 तो बताना ही। अब मैं कहता हूं नहीं जी, मेरी तो 50 लाख रुपए से 40 लाख रुपए की ग्रॉस रिसीट पर मेरी केवल अर्निंग बैठ रही है से 30%, 50% नहीं बैठ रही। तो दोस्तों उस केस में क्या होगा? उस केस में लॉ कहता है भाटिया जी फिर आपको ऑडिट करानी पड़ेगी और books of account document maintain करनी पड़ेगी। ऑडिट कौन सी sir? Tax audit as per section 44AB। मैं रिलेवेंट पैरा सर लॉ से ही पढ़ रहा हूं। An assessee who claims that his profits and gain from the profession are lower than profit and gain specified under section 44ADA, यानी 50% से कम आप इनकम बता रहे हैं, and whose total income exceeds the basic exemption limit is required to maintain books and get them audited. जो अपने प्रोफेशन की रिसीट 50 लाख तक होने पे 50% से कम इनकम बताते हैं उस प्रोफेशन की इनकम को, तो ऐसी परिस्थिति में दोस्तों उस व्यक्ति को किताबें बना के ऑडिट कराना पड़ेगा उस ईयर में, तभी वो व्यक्ति वो बेनिफिट अवेल कर सकते हैं। कुछ और क्वेश्चन दोस्तों जो मेरे दिमाग में थे, I thought I must put it up before you. Can one claim the benefit of deductions and losses against such income? तो तीन बड़ी इंपॉर्टेंट बातें हैं दोस्तों जो आपको ध्यान रखनी है। पहली बात, आप Presumptive Taxation की इनकम के कैलकुलेशन में जो 44ADA में करते हैं कोई एक्सपेंस का डिडक्शन नहीं मिलेगा। मान लीजिए मैं as a professional chartered accountant practice करता हूं और मेरे को कोई ऑडिट असाइनमेंट आया, उस ऑडिट असाइनमेंट को कराने के लिए मैंने किसी दूसरे सीए मित्र की सहायता ली, तो सर उनको जो फीस का मैंने भुगतान किया, अगर मैं Presumptive Taxation में हूं तो मुझे उसका कोई डिडक्शन नहीं मिलेगा। मान लीजिए कोई डॉक्टर हैं, वो ये कहते हैं साहब मैंने कोई मेडिसिन पर खर्चा किया, डॉक्टर साहब कोई डिडक्शन अपने को नहीं मिलेगा। लेकिन अगर आप इस इनकम के अगेंस्ट कोई दूसरे बिजनेस के लॉसेस, कोई दूसरे हेड के लॉसेस, जैसे हाउस प्रॉपर्टी हेड में लॉसेस है, आपने होम लोन ले रखा है, उसका ब्याज दिया है, आप उसका डिडक्शन लेना चाहते हैं, बेनिफिट लेना चाहते हैं, लॉस का एडजस्टमेंट ले सकते हैं। और दोस्तों एक चैप्टर 6 से होता है हमारे इनकम टैक्स एक्ट में, जैसे इन्वेस्टमेंट बेस्ड डिडक्शन या खर्चों पर बेस्ड डिडक्शन एटीजी, एटीसी, वो निश्चित रूप से इस इनकम के अगेंस्ट में क्लेम किए जा सकते हैं। What about other professionals? बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सर कि मैंने आपके सामने स्पेसिफाइड कैटेगरी ऑफ प्रोफेशनल्स रखी जो 44 ADA में है, तो दूसरे प्रोफेशनल्स का क्या होगा? जैसे फॉर एन एग्जांपल एक टीचर सर बिजनेस नहीं करता, टीचर भी प्रोफेशनल है और उसका 194 जे में टीडीएस भी कटता है, ऐसा मैंने देखा। तो वो टीचर सर 194 जे में टीडीएस कटने की वजह से भारत सरकार के राडार पर आ जाता है, क्योंकि क्योंकि वो सैलरी पेड नहीं है पहली बात, और दूसरा वो किसी कोचिंग इंस्टीट्यूशन में रेगुलरली क्लासेस ले रहे हैं तो कोचिंग इंस्टीट्यूशन उनसे 194 जे में टीडीएस काट रहा है। तो वो टीचर मुझे बोले भाटिया जी क्या मैं 44 ADA में बेनिफिट ले सकता हूं क्या? तो मैं बोला सर यदि आप लॉयर हैं, डॉक्टर हैं, एडवोकेट हैं, ठीक है, या ऐसे ही और प्रोफेशनल्स की कैटेगरी में आते हैं तो निश्चित रूप से आप 44 ADA में जा सकते हैं। लेकिन suppose he is a person who is an MCom और a PhD, but he is not a specified professional as per section 44AA of Income Tax Act 1961. So to my understanding, sir, in that case such person is supposed to offer the actual income rather than availing the benefit of 44 ADA. Whether gross receipt includes GST? Very important question दोस्तों। क्या जैसे मान लीजिए मेरे पास में ग्रॉस रिसीट आ गई 48 लाख और जीएसटी सहित मैं 18% और इकट्ठा करता हूं, उसके ऊपर अपने क्लाइंट से चार्ज करता हूं। अगर आप 48 लाख रुपीस का लेवल लेके चलते हैं तो मुझे 44 ADA का बेनिफिट मिलता है, और अगर आप 44 ADA को 18% से बढ़ा के चलते हैं तो ऐसी परिस्थिति में मैं 50 लाख क्रॉस कर चुका हूं। तो यहां पर दोस्तों इनकम टैक्स लॉ में बड़ी क्लियर कट गाइडलाइंस उपलब्ध नहीं है। If I go by the guidance note on tax audit issued by ICAI, it appears कि क्योंकि जीएसटी एक तरीके से मेरी लाइबिलिटी है जो मैं थर्ड पार्टी से कलेक्ट करके उसको जमा कराता हूं, उसकी अकाउंटेंसी भी हो सकता है मैं अलग से रखता हूं, तो ऐसी परिस्थिति में सर जीएसटी को इस 50 लाख की गणना में शामिल नहीं करना चाहिए। एडवांस टैक्स कंप्लायंस पे दोस्तों आपकी नज़र में एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ये लाता हूं, अगर आप 44 ADA का बेनिफिट ले रहे हैं, एलिजिबल असेसी हैं, एलिजिबल प्रोफेशनल हैं, तो आपको एडवांस टैक्स 4 किस्तों में ना दे करके केवल फाइनेंशियल ईयर की 15 मार्च तक ही जमा कराना है। तो ये एक एग्जाम्पशन 44 ADA में आने का बेनिफिट देती है। आईटीआर फॉर्म दोस्तों, यदि आप स्पेसिफाइड प्रोफेशनल हैं तो आपके लिए आईटीआर फॉर्म आईटीआर 4 एप्लीकेबल होगी। हाँ, अगर आपके पास में कैपिटल गेन इनकम भी है इसके साथ साथ दूसरे हेड्स में इनकम है, हाउस प्रॉपर्टी, सैलरी वगैरह, तो आपको आईटीआर 3 भरनी पड़ेगी, लेकिन आप फिर भी आईटीआर 3 के अंदर भी 44 ADA का बेनिफिट ले सकते हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न मैंने आपके सामने उत्तर के रूप में प्रस्तुत किए।
फाइनली दोस्तों, जैसा मैंने पहले आपके सामने कहा कि ये एक Presumptive Taxation की स्कीम है, इसका उद्देश्य प्रोफेशनल को फायदा पहुंचाना है। यदि किसी प्रोफेशनल को लगता है कि नहीं साहब मेरी 50% इनकम नहीं बचती, तो वो अपनी प्रॉपर बुक्स मेंटेन करें, ऑडिट कराएं, प्रोवाइडेड उनकी total income otherwise exemption limit से ऊपर है, यानी आज की डेट में बोलूँ तो 2.5 लाख रुपए की लेवल से ऊपर उन, उस व्यक्ति की टोटल इनकम है, तो ऐसी परिस्थिति में उस व्यक्ति को एक्चुअल इनकम ऑफर करने में भी कोई समस्या नहीं होगी। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों ये वीडियो आपके लिए निश्चित रूप से कुछ अंडरस्टैंडिंग डेवलप करने में सहायक रही होगी। यदि आपके कुछ प्रश्न हो तो आप मुझे लिखें, मैं उनका उत्तर देने की भरपूर कोशिश करूंगा। मुझे सुनने के लिए, मेरे साथ इस चैनल पर जुड़े रहने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। जय हिंद।